ग्रेट इंडियन टीवी नियूज में आप सभी का स्वागत हैं मेरा नाम है आबीच शेख और आज हम मौजूत हैं साउथ मुंबई के मुंबई के रेरोड के कॉला वंदर के करीब की जोपड़ पट्टियों में जैसा कि आप सभी को पता है कि ये महा मारी के चलते वे लोग जिन्दगी में सबमें ज्यादा इस लोकडाउन का असर पड़ा है और उनके सारे कारोबार थब हो चुके हैं चाहे वो दिहाडी का काम करने वाला हो चाहे वो ड्रैवर हो चाहे वो अपना घर खाते काम करने वाले लोग हो इसी चर्शे में हमारे से घर खाते काम करने वाल में इतना सोच सकता है तो एक Ameer गड़ीबों के बारे में क्यों नहीं अगर ऐसे ही लोग सारे सोचनाले बन गए तो यह देश में कोई भुका नीए मेरेगा मैं आपको उस मैला से मिलाता हूँ चले आई है हम उस इस मैला से मिलते और आपने इस काम को किस तरह से किया ज़रा बताईए लोग मुझे ऐसा लगा कि हर इंसान सब लोग परेशान है तो हमें कोई रस्ता दी कहने तो मुझे मेरा सेट लोग को याद आया कि साथ मैं उनको बोल के देखू वो हमारा मदद करे यह इतना जनको थोड़ा बहुत अगर राशन मिल जाए तो यह गनिमत है रमजान का महिना है सबको जरुवत है यह सोचके हमने उसके पास गये भी उन्होंने हमको बुलाये भी हम अपने सेट का सुकुर गुजार हो कि उन्होंने मेरे बात सुने जैसा हम काम वाले लोगों मुझे तो ऐसा लगा कि सुनेंगे नहीं मगर सुने उन्होंने बुलाया भी हमने को राशन मिला भी बारा जन को और हम बाके दा बारा आदमी को बाटे भी है उनके इससे हमने दिये जब हम गरीब हो के बारे में इतना सोच सकते तो मुझे लगता है कि बड़े आदमी क्यों नहीं सोच सकता अगर बड़ा आदमी इस तरह किसी गरीब का मदद करे तो मुझे लगता है कि कोई जोपड़ पत्टी में इनसान कोई भूका सोगा जैसा कि आप सब देख सकते हैं कि हमारे साथ दिल साथ आपा जुड़ी भी थी उन्होंने वो खुद एक घर खाते का काम करते हैं और उन्होंने अपने सेट से रिक्वेस्ट करके कहा था कि मेरे पड़ोस में भी बहुत सारे गरीब है उनके पास भी रमजान का महिना है कुछ नहीं है तो इन्होंने अपने सेट से बात करके और सेट के पास जाके सेट ने उनके जो सेट है उन्होंने इनको बारा लोगों का राशन दिया और इन्होंने वो बारा लोगों को बाटा भी जी हाँ जैसा कि आप सब देख सकते हैं क्या एक गरीब इंसान एक गरीब की मदद कर सकता है तो एक अमीर क्यों नहीं हरे एक बात मैं सीधी सीधी बात करूँ तो एक गरीब का अमीर के मूपे एक तमाचा मारने वाली यह बात है कि गरीब होके इंसान जब अपने गरीबों के लिए सोच सकता है तो एक अमीर अपने भारत के देश में सारे लोग ऐसे बन जाए कि गरीबों की मदद करने वाले बन जाए तो ऐसे महा मारी के टैम भी कोई भुका नहीं मरेगा जी ग्रेट इंडिया टीवी न्यूज मैं आप सभी का धन्यवाद क्यामरामेन फ़ियाज के साथ मैं आपिशेक धन्यवाद